हेलो गाइस, कैसे हो आप? सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। और देखिए, आज की काफ़ी बड़ी गिरावट के बाद काफ़ी लोगों का सवाल है कि बाज़ार सोमवार को कैसा ओपन हो सकता है, बाज़ार में क्या और गिरावट आ सकती है या होगी इस जगह से रिकवरी। सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में। चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, अगर आपने अभी तक हमारा Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए चलते हैं अपडेट की तरफ। देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। निफ्टी के चार्ट पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो आज देखिए निफ्टी ने जो अपना जो ट्रेंड लाइन था उस ट्रेंड लाइन के सपोर्ट को इस जगह तोड़ते हुए दिखाई दे रहा है। आप देखिए कंटिन्यू देखिए, इसने अपने ट्रेंड लाइन के सपोर्ट को तोड़ा है। अभी तक क्या हो रहा था बाज़ार के अंदर, अभी तक देखिए जी अपना सपोर्ट लाइन को काफ़ी अच्छे से सपोर्ट ले रहा था और उसकी रिस्पेक्ट भी कर रहा था देखिए। लेकिन आज के दिन अगर आप देखोगे ना तो इसने अपने ट्रेंड लाइन को काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से तोड़ते हुए दिखाई दे रहा है और हैवी वॉल्यूम के साथ तोड़ते हुए दिखाई दे रहा है। अब इसी चार्ट को देखिए, अगर मैं आपके साथ जूम करके मैं आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि आज बाज़ार में देखिए क्या इंपॉर्टेंट था, आपको क्या देखना ज़रूरी था। तो इस जगह देखिए मैंने आपको जूम किया और यहाँ पे देखिए मैं आपको लेवल दिखाना चाहूँगा कि बाज़ार देखिए अभी किस प्राइस पे, बाज़ार में अभी अभी करंट प्राइस अगर आप देखोगे चौदह हज़ार तीन सौ सत्तर का करंट प्राइस है। आज जो बाज़ार ने लो मारा है वो लो मैं आपको दिखाना चाहूँगा चौदह हज़ार तीन सौ फिफ्टी सेवन के आसपास। अगर मैं बात करूँ बाज़ार ने जो हाई मारा था वो देखिए इस जगह चौदह हज़ार छः सौ उन्नीस का हाई मारा था। और जहाँ पर हाई मारने के बाद जो इसकी ओपनिंग हुई थी, जैसे कि ओपनिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, ओपनिंग जो इसकी हुई थी वो चौदह हज़ार पाँच सौ एट्टी थ्री की हुई थी। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल आपने जो प्राइस है बिल्कुल नोट किया। अब बाज़ार हुआ क्या, अपने लो डे के आसपास बंद हुआ है, क्योंकि लो अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा नीचे है। उसके चंद अगर आप मैं कुछ बोलूँ तो कुछ पॉइंट ही ज़्यादा ऊपर आपका बाज़ार बंद होते हुए दिखाई दिया। लेकिन इम्पोर्टेंट बात ये नहीं है कि बाज़ार किस जगह बंद हुआ है, इम्पोर्टेंट ये है कि बाज़ार में अगर आप देखोगे ना तो ये आज इसने अपने ट्रेंड लाइन को तोड़ा है, जो कि पहले नहीं तोड़ा था, लेकिन अब की बार इसने तोड़ दिया है ट्रेंड लाइन को। तो ये काफ़ी ज़्यादा इस जगह महत्वपूर्ण बात बन जाती है। अब यहाँ पे देखिए, अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो अब इसका सपोर्ट क्या हो सकता है, तो सपोर्ट देखिए आपका जे वाला प्राइस हो सकता है, जे प्राइस देखिए, जे प्राइस, क्योंकि बाज़ार इस प्राइस पे पहले भी आ चुका है, बाज़ार पहले भी इस प्राइस पे हो चुका है। तो ये प्राइस कौन सा है और इस प्राइस पे क्यों रुक सकता है बाज़ार? देखिए ये प्राइस है अपना चौदह हज़ार दो सौ के आसपास का, चौदह हज़ार दो सौ का, ठीक है। ऐसा क्यों? देखिए पहले भी बाज़ार अगर इस प्राइस पे आया था तो जहाँ पे देखिए एक इसने अच्छा सपोर्ट लिया था, चौदह हज़ार दो सौ पे पहले भी बाज़ार आ चुका है। तो मुझे लगता है कि बाज़ार अगर और नीचे आगा आएगा तो वो चौदह हज़ार दो सौ तक आ सकता है, इसकी संभावना है। अब इसमें अगर मैं बात करूं पैटर्न की, तो क्या पैटर्न बनते हुए दिखाई दे रहे हैं? देखिए बाज़ार में जो तेज़ी, मंदी, तेज़ी, मंदी, अब जित मंदी के बाद फिर तेज़ी एक हो सकती है। तो अगर मैं रोल ओवर इसमें देखूं तो बाज़ार में एक पैटर्न आपको देखने को मिलता है जो है इस जगह बॉक्स में। देखिए ये बॉक्स में, बॉक्स पैटर्न में क्या होता है, बॉक्स पैटर्न में अक्सर बाज़ार नीचे आता है, नीचे आने के बाद ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है और फिर नीचे आता है। तो मुझे लगता है अगर जब बॉट बॉक्स पैटर्न को बनाएगा तो थोड़ा नीचे आएगा और फिर तेज़ी से ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अगर बॉक्स पैटर्न को नहीं बनाता है तो ये फिर आपका चौदह हज़ार चौदह हज़ार दो सौ को तोड़ के नीचे चला जाएगा। सिंपल सा फंडा है, कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना इस जगह। अब देखिए और चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँ, जैसे कि मैंने आपको जो पहले वीडियो बना के बताया था उसमें भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है, अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो। देखिए जो कॉल हमने अपने Telegram चैनल पे दिए थे उसमें भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है। और यहाँ पे देखिए हमने अपने सपोर्ट ग्रुप में भी कॉल दिए थे, उसमें भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है। लाइव चार्ट मैंने आप सभी को दिया था और जो पोजिशनल जो कॉल दिए थे उसमें भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है। फ्री Telegram चैनल है, ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप हमारे सपोर्ट ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो तो एंजल zerodha upstox Alice blue किसी के भी साथ अकाउंट ओपन कीजिए और हमारे सपोर्ट ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। अब समझ लेते हैं कि आज जो गिरावट आई है बाज़ार के अंदर, वो गिरावट अपने ही बाज़ार में है या एशिया बाज़ार में भी अपन को देखने को मिली है। तो देखिए ऐसा है कि अपने बाज़ार में ही नहीं, एशिया बाज़ार में भी देखिए काफ़ी भारी गिरावट आपको दिखाई दे रही है, पॉइंट एट्टी थ्री के आसपास यहाँ पे भी अगर आप देखोगे। लेकिन नेक्स्ट डेज में अगर आप देखोगे तो हल्की सी इसमें तेज़ी आपको दिखाई दे रही है। जबकि मैं बात करूँ इस जगह गोल्ड की, तो गोल्ड में भी आपको एक परसेंट के आसपास की गिरावट दिखाई दे रही है। एशिया बाज़ार की बात करूँ तो यहाँ पे भी देखिए गिरावट है, जबकि यूएस बाज़ार में अगर मैं बात करूँ तो हल्की फुल्की सी यहाँ पे तेज़ी है। तो देखिए बाज़ार अगर आप देखोगे ना तो अलग-अलग मूवमेंट में जहाँ पे काम करते हुए दिखाई दे रहा है। अगर आप देखोगे तो देखिए सेम बाज़ार आपका मूवमेंट में एक, एक तरफा जिसको तेज़ी कहते हैं ना वो नहीं दिखाई दे रही, एक तरफा तेज़ी आपको नहीं देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए आपको दिखाई देगा कि हल्की फुल्की देखिए आपको एशिया बाज़ार में भी गिरावट देखने को मिल जाती है। अब जैसे कि अगर मैं बात करूँ इस जगह आप सभी के सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की, कि बाज़ार किस जगह सपोर्ट ले सकता है और क्या इसका रेजिस्टेंस हो सकता है। तो सबसे अपन कॉल की बात करते हैं। इस जगह बिल्कुल ध्यान से देखिए, देखिए ये पार्ट बिल्कुल ध्यान से आपको देखना चाहिए। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि देखिए सबसे पहला इसका जो रजिस्टेंस है वो यहाँ पे आपको देखिए चौदह हज़ार सात सौ, बहुत मुश्किल लगेगा इसे चौदह हज़ार सात सौ तक जाने तक, और चौदह हज़ार छः सौ, चौदह हज़ार छः सौ में भी बहुत ज़्यादा मुश्किल इसमें दिखाई दे रही है। अब ऐसा क्यों, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि देखिए अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे देखिए आप देख, आप खुद देखिए ना कि आज भी अगर आप देखो बीस लाख के आसपास देखिए यहाँ पे आपको चेंजिंग होते हुए दिखाई दे रही है। जबकि ओपन इंटरेस्ट की बात करूँ तो यहाँ पे चालीस लाख आपको दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए चालीस लाख आपको दिखाई दे रहा है, सोलह लाख की वन इंटरेस्ट है, मतलब बहुत ज़्यादा देखिए आपको यहाँ पे ख़रीदार होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर मैं बात करूँ तो बाज़ार में देखिए चौदह हज़ार पाँच सौ पचास, चौदह हज़ार पाँच सौ पचास पे भी देखिए ग्यारह, ग्यारह लाख, सात, सात लाख पचास हज़ार के आसपास ओपन इंटरेस्ट भी दिखाई दे रहा है। अगर मैं बात करूं तो चौदह हज़ार पाँच सौ पे भी अगर आप देखोगे तो देखिए पैंतीस लाख ओपन इंटरेस्ट पहले से खड़ा है, इक्कीस लाख और ख़रीदा गया। तो मुझे लगता है कि चौदह हज़ार पाँच सौ ये आपका रजिस्टेंस हो सकता है, अगर इसको पार करेगा तो बाज़ार में तेज़ी आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट जहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि सपोर्ट आपके क्या-क्या हो सकते हैं। तो देखिए जे अपन ने अब जिस जगह पुट लगाया और पुट में देखिए अब मैं आपको सपोर्ट दिखाना चाहूँगा। तो सबसे पहला जो इसका सपोर्ट है जहाँ पे बाज़ार रुकना चाहिए वो है देखिए चौदह हज़ार दो सौ पचास। अगर चौदह हज़ार दो सौ पचास पे बाज़ार नहीं रुकता तो चौदह हज़ार दो सौ पे रुकना चाहिए, क्योंकि देखिए चौदह हज़ार दो सौ आपका काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और एक चांस आपको चौदह हज़ार दो सौ पे बाइंग करने का भी लेना चाहिए, चौदह हज़ार दो सौ पे बाइंग करने का लेना चाहिए। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए बाईस लाख ओपन इंटरेस्ट खड़ा है। अगर मैं बात करूँ करंट की तो चार लाख आपका ऐड हुआ है। अगर मैं बात करूँ इस जगह की चौदह हज़ार दो सौ पचास पे तो चौदह हज़ार दो सौ पचास पे भी एक लाख साठ हज़ार के समथिंग है। ओपन इंटरेस्ट की बात करूँ तो तीन लाख साठ हज़ार के समथिंग यहाँ पे आपको खड़ा होते हुए दिखाई दे रहा है। तो चौदह हज़ार दो सौ का एक इसमें अच्छा मुझे सपोर्ट दिखाई देता है। अब जैसे कि बात करें F I S and D I S के डाटा की, तो F I S and D I S का डाटा देखिए यहाँ पे क्या बोलता है। F I S and D I S का डाटा देखिए दो दिन से काफ़ी अच्छा था, लेकिन आज गिरावट आ गई। उसके बाद भी अगर मैं बात करूँ तो डी आई एस का डाटा तो कंटिन्यू सेलिंग के तरफ दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे देखिए डी आई एस के डाटा में तो लगातार आपको गिरावट दिखाई दे रही है, और एफ आई एस के डाटा में थोड़ी खरीदारी थी लेकिन उसमें भी आपको गिरावट देखने को मिली। अब देखिए एक दो दिन के डाटा को देख के आप कभी भी जज नहीं कर सकते मार्केट में कि अब क्या हो सकता है।
अब यहाँ पे देखिए, अगर आपका इस जगह जो एफ आई एस का डाटा यहाँ पे अगर आपको गिरावट देखने को मिलती है तो उसमें आपको ये जज नहीं करना है कि अब बाज़ार और ज़्यादा गिर सकता है। आपको डाटा को भी देखना है, आपको ये भी देखना है कि बाज़ार चौदह हज़ार दो सौ को क्रॉस करता है कि नहीं। अगर डाटा आपका माइनस में आया और बाज़ार आपका चौदह हज़ार दो सौ क्रॉस कर गया तो फिर हम डिसीजन लेंगे कि बाज़ार और नीचे जा सकता है। लेकिन जब तक आपका डाटा एक अच्छा दिखाई दे रहा है, आपका देखिए लेवल चौदह हज़ार दो सौ का दिखाई दे रहा है, तो जो पैटर्न है ना, वो पैटर्न ये वाला काम करते हुए दिखाई दे सकता है। ठीक है, देखिए जितना भी हमने डाटा देखा, जितने भी हमने चार्ट देखे, उसके बाद जो आपको इंटरडे में काम करना है वो कैसे करना है, अब इसको समझ जाइए कि सबसे पहले अगर आपने पोजीशन लेके रखा है, आप पोजीशन लेके गए हो तेज़ी के, तो अगर ये चौदह हज़ार दो सौ तोड़ता है तो आपको पोजीशन काटना है। ठीक है, तोड़ता है तो, अगर नहीं तोड़ता है तो यहाँ पे आपको बाइंग करना है। सबसे सिंपल की बात है, क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये लेवल वो है जहाँ पे देखिए बाज़ार का एक हडल था और यहाँ पे बाज़ार पहले आ चुका है, इस लेवल पे बाज़ार पहले आ चुका है, तो ये आपका बहुत बढ़िया सपोर्ट है। और यहाँ पे देखिए बाज़ार में पहले भी सपोर्ट लिया था, देखिए जो पूरे लेवल पे बाज़ार ने पहले भी सपोर्ट लेके रखा है। सबसे सिंपल बात। अब बाज़ार में हमको तेज़ी की पोजीशन बनानी है, तो तेज़ी की पोजीशन हम किस जगह से बनाएंगे? तेज़ी की पोजीशन हम बनाएंगे चौदह हज़ार चार सौ बीस से। अगर चौदह हज़ार चार सौ बीस मार्केट पार कर जाता है तो हम तेज़ी की पोजीशन बनाएंगे, उसके पहले नहीं बनाएंगे। और अगर बाज़ार में बहुत ज़्यादा तेज़ी चाहिए, अल्टीमेट तेज़ी चाहिए, तो वो तेज़ी आपकी आएगी चौदह हज़ार पाँच सौ से। अगर आपको सेफ वाला गेम खेलना है, सेफ्टी से गेम खेलना है, तो चौदह हज़ार पाँच सौ से ऊपर अगर बाज़ार जाता है तो आपका सेफ हो जाएगा बाज़ार और फिर आपको तेज़ी देखने को मिलेगी नॉन स्टॉप। ठीक है, और जो आपका सपोर्ट है वो चौदह हज़ार दो सौ का है। ठीक है, और देखिए जो अभी तक हमारा जो स्टॉक है वो है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स में आप अभी भी बाइंग कर सकते हो और टाटा मोटर्स हमने आपको काफ़ी नीचे के लेवल पर बाइंग करने के लिए राय दिया था। आप सभी को टाटा मोटर्स मैंने दो सौ के आसपास तो बाइंग करने के लिए दिया था और दो सौ पचास के आसपास बाइंग करने के लिए दिया था। वहाँ से अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़बरदस्त आपको तेज़ी देखने को मिली और यहाँ पे देखिए हमारे जो टारगेट है वो भी हिट हो चुके हैं। अगर आपका कोई सवाल है किसी स्टॉक को लेके, निफ्टी को लेके, बाज़ार को लेके, तो आप मुझे कमेंट कीजिए और जो मैंने आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बताए हैं उसको ज़रूर ध्यान में रखिए। देखिए बाज़ार ने एक अच्छा एक जगह ब्रेक डाउन दिया तो मुझे लगता है कि बाज़ार में कहीं ना कहीं गिरावट आ सकती है, लेकिन भारी गिरावट नहीं, चौदह हज़ार दो सौ तक बाज़ार जा सकता है ऐसा मुझे लगता है। और चौदह हज़ार दो सौ तक अगर बाज़ार जाता है तो वहाँ पे बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी है, ना कि सेल करने की। वीडियो कैसी लगी जी ज़रूर मुझे बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हमारे Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।